हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आगे के क्वेश्चन जल्दी से देख लेते हैं, जो आपके competitive exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, विश्व के कितने देशों के पास सुरक्षा परिषद में वीटो पावर का अधिकार है? दोस्तों, वो है पाँच देश। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पाँच देशों के पास सुरक्षा परिषद में वीटो पावर का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के मध्य ताशकंद समझौता कब हुआ था? दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 10 नवंबर 1966 को ताशकंद समझौता हुआ था भारत और पाकिस्तान के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहीद भगत सिंह का जन्मदिन कब मनाया गया? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 29 नवंबर 1807 को भगत सिंह का जन्म मनाया गया। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सॉरी, 29 नवंबर नहीं, 29 सितंबर 1807 को भगत सिंह का जन्म मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया कब स्वतंत्र हुआ था? दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया स्वतंत्र हुआ था 1955 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, अमेरिका में राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्ष पश्चात होता है? दोस्तों, चार वर्ष पश्चात अमेरिका में रा-, राष्ट्रपति का चुनाव होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चार वर्ष पश्चात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कैलेंडर को किस वर्ष से मान्यता प्राप्त प्रदान की गई है? दोस्तों, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन से। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? दोस्तों, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, भारत में किस वर्ष मतदान की आयु बढ़ाकर 18 वर्ष की गई है? तो सन उन्नीस सौ अठासी से मतदान की आयु बढ़ाकर 18 वर्ष की गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम वायुसेना के एयर मार्शल कौन थे? सर थॉमस एम्सहर्ट, सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मौसम विभाग की स्थापना भारत में कब की गई थी? दोस्तों, मौसम विभाग की स्थापना सन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में की गई थी। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो हमने देख लिया था मौसम विभाग की स्थापना कब की गई थी, सन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फैदम किसकी मापने की इकाई है? दोस्तों, फैदम से क्या मापा जाता है? फैदम से मापा जाता है समुद्र की गहराई। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध की शुद्धता को किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? दोस्तों, लैक्टोमीटर द्वारा दूध की शुद्धता को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा का एक दिन पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है? दोस्तों, 28 दिन के बराबर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में रबर प्लांट कहाँ से लाया गया था? दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्राजील से यानी ब्राज़ील से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो बाकी के क्वेश्चन है उन्हें भी हम जल्दी से देख लेते हैं। तो 46 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, फाइकोलॉजी विषय में किस वस्तु का अध्ययन किया जाता है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शैवाल का, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की प्रथम एंटी टैंक मिसाइल कौन सी है? दोस्तों वो है नाग। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो एक एंटी टैंक मिसाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में अर्जुन पुरस्कार कब आरंभ किए गए थे? सन 1961 से अर्जुन पुरस्कार आरंभ किए गए थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शतरंज का खेल किस देश से प्रारंभ हुआ था? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडिया, यानी भारत से शतरंज का खेल स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किस शायर की रचना है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इकबाल की। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? दोस्तों भारत का सबसे लंबा समुद्र तट है गुजरात का, सोलह सौ सोलह सौ किलोमीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है दोस्तों, चिपको आंदोलन कब आरंभ हुआ था? दोस्तों चिपको आंदोलन आरंभ हुआ था 1973 <clears throat> ईस्वी में गोपेश्वर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 53 है, मलेरिया नामक बीमारी को किसने खोजा था? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रोनाल्ड रोस ने मलेरिया नामक बीमारी को खोजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश द्वारा कौन सा विटामिन हमें प्राप्त होता है? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि सूर्य के प्रकाश द्वारा विटामिन डी हमें प्राप्त होता है, जो दोस्तों अगर उसे बैक के जरिए यानी पीठ के जरिए लिया जाए तो दोस्तों वह बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि दोस्तों जो भी हमारी ऊर्जा होती है, जो भी सूर्य की ऊर्जा होती है, उसे हमेशा पीठ के यानी पीठ होनी चाहिए, मुँह होना चाहिए पश्चिम की तरफ और पीठ होनी चाहिए पूरब की तरफ, तभी आपको अच्छी तरह विटामिन डी का लाभ मिल पाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, विटामिन डी प्राप्त होती है सूर्य के प्रकाश द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, next question is the last question of this video. वायुमंडल में सबसे भारी गैस कौन सी है? दोस्तों वायुमंडल में सबसे भारी गैस है रेडॉन। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हमने जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।